So guys once again welcome back to your own channel. CBSE class 10 12 के जो स्टूडेंट्स थे, compartment, प्राइवेट, रिपीटर, इंप्रूवमेंट वाले बच्चे, आप सबका रिजल्ट निकल चुका है और आप लोगों को, आप लोग अपना रिजल्ट देख भी पा रहे होंगे। लेकिन जिस तरह से मैसेजेस गाइज मेरे पास में आ रहे हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स जहां पर आ, कह रहे हैं कि वो अपने मार्क्स से सेटिस्फाइड हैं, वहीं एक बहुत बड़ा संख्या उन स्टूडेंट्स का भी है जो अभी भी वो सेटिस्फाइड नहीं है, क्योंकि वो कह रहे हैं कि भाई हमने एग्जाम अच्छा लिखा था और उसके बाद में भी हमें मार्क्स जो है वो सीबीएसई ने बिल्कुल भी सही से नहीं दिया। तो अब यहाँ पे एक बड़ा बात आता है कि जिन बच्चों का मार्कशीट निकल चुका है, जो बच्चे compartment में आ गए हैं, क्लास टेंथ के हों, ट्वेल्थ के हों, प्राइवेट हों या इंप्रूवमेंट वाले हों या रिपीटर वाले हों, जो भी बच्चे हों, अगर उनका आपका रिजल्ट compartment में आ चुका है, अगर आप एसेंशियल रिपीट ई आर आपके मार्कशीट में लिखा हुआ है या triple X four bar X लिखा हुआ है, तो आप क्या कर सकते हो कि आपके क्या मार्क्स सुधर सकते हैं, चांसेस है या नहीं है, इसको लेकर के सीबीएसई ने एक बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट सर्कुलर कल जारी किया है और वो मैं आपके साथ में शेयर करूंगा। ठीक है, आप चाहें तो इस प्रोसेस के थ्रू जा करके अपने मार्क्स को इंक्रीज करवा सकते हैं। ठीक है, सो गाइज मिस नहीं करना है, वीडियो पूरा अंत तक देखना है। Yes, the most important thing, पहली बार हमारे चैनल में आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, लाइक शेयर कमेंट जरूर करना है। गाइज यहां पे मैं आपको बता दूं कि सीबीएसई ने एक नोटिस, एक सर्कुलर जारी किया है क्लास टेंथ और ट्वेल्थ दोनों के लिए, अलग अलग सर्कुलर है, मैं कंबाइंड करके आपको बता रहा हूं। ठीक है, यहां पर आप लोगों को एक मौका दे दिया गया है Copy Rechecking का। अगर आप अपने मार्क्स से सेटिस्फाइड थे कि यार मेरे मार्क्स मतलब आ, अगर आप अपने मार्क्स से सेटिस्फाइड नहीं हैं, जो आपका रिजल्ट आया, compartment आ गया, जो भी हो गया, आपके मार्क्स कम आ गए, सपोज आप एक्सपेक्ट कर रहे थे 75, 70 और आपके मार्क्स आ गए 45, 40, 42, इस तरह से कुछ मार्क्स आ गए और आप सेटिस्फाइड नहीं हैं, तो सीबीएसई ने एक मौका दिया है वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स का। ठीक है, कॉपी जो आंसर शीट था उसका फोटोकॉपी आप लेकर के खुद क्रॉस चेक कर सकते हो, या Rechecking, Copy Rechecking का एक प्रोसेस का आपको पूरा मौका दे दिया गया है। लेकिन ये जो पूरा प्रोसेस है गाइज, ये स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है। ठीक है, किस तरह से है, क्या है, मैं आपको बताऊंगा। लेकिन मैं आपको बता दूं कि आप इस प्रोसेस को यूज कर सकते हैं, लेकिन टाइम बहुत कम है और आपको तुरंत डिसीजन लेना होगा, चाहे आप क्लास टेंथ के हो या ट्वेल्थ के हो। तो गाइज मैं आपको बता दूं कि वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स, देखिए ये जो Copy Rechecking का प्रोसेस होता है, आमतौर पे स्टूडेंट्स क्या सोचते हैं कि Copy Rechecking मतलब सबको पता है Copy Rechecking या कॉपी रिवैल्यूएशन दोनों एक ही चीज होता है, तो ये चीज पता है। लेकिन ये प्रोसेस क्या है, स्टेप बाय स्टेप क्या है, आप कैसे इसके लिए अप्लाई करोगे, ये मैं आपको बता दे रहा हूं। सबसे पहली बात ये कि सीबीएसई ने कह दिया है इस बार Copy Rechecking का प्रोसेस जो है वो हर बार भी ऑनलाइन ही होता है, लेकिन इस बार और खास तौर पर कोविड पेंडेमिक की वजह से पूरी तरह से ये प्रोसेस ऑनलाइन रहेगा, मतलब आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना पड़ेगा हर चीज के लिए। दूसरा इंपॉर्टेंट बात, Copy Rechecking का जो प्रोसेस होता है ये एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है, आप इसे ओवरलैप नहीं कर सकते, मतलब इधर से उधर नहीं कर सकते। अब आप सोच रहे हो कि सर क्या इधर से उधर बोल रहे हैं। Copy Rechecking का मामला देखो कहां से शुरू होता है, पहला स्टेप, दूसरा स्टेप, तीसरा स्टेप, बहुत ध्यान से सुनिएगा। पहला स्टेप में होता है आपको अप्लाई करना पड़ेगा ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ेगा वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स के लिए, ठीक है। मतलब आप अपने मार्क्स को वेरीफाई करवाना चाहते हैं, इसके लिए आपको अप्लाई करना पड़ेगा। पांच सौ रुपया पर सब्जेक्ट लगेगा क्लास टेंथ वालों को भी, ट्वेल्थ वालों को भी। और इसके लिए आपको डेट कौन सा है उस डेट के अंदर में ही अप्लाई करना है, चार अक्टूबर से छह अक्टूबर के बीच में क्लास ट्वेल्थ वालों के लिए, चार अक्टूबर से छह अक्टूबर। टेंथ वालों के लिए पांच अक्टूबर से सात अक्टूबर है, ठीक है, हो गया। अब सेकंड स्टेप में आता है आपका, आपका आंसर शीट का जो आप फोटोकॉपी है आप वो मंगवा सकते हो, देख सकते हो किस तरह से कॉपी चेकिंग हुआ नहीं हुआ। इसके लिए भी आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन देना पड़ेगा, ठीक है। इसके लिए भी आपको जो क्लास ट्वेल्थ वाले हैं पर सब्जेक्ट सात सौ रुपया लगेगा क्लास ट्वेल्थ वाले के लिए। और मैंने जो वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स कहा था पांच सौ रुपया, वो भी पांच सौ रुपया पर सब्जेक्ट है, सारे सब्जेक्ट का नहीं है, पर सब्जेक्ट का पांच सौ रुपया। तो अगर आप दो सब्जेक्ट के लिए जाते हो तो आपको वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स में थाउजेंड रुपीज लगेगा। और अगर आप आंसर शीट का फोटोकॉपी मंगवाना चाहते हो तो पर आंसर शीट पर सब्जेक्ट का आपको लगेगा सात सौ रुपया ट्वेल्थ वालों को, पांच सौ रुपया टेंथ वालों को। और इसका अप्लाई करने का डेट है थर्टींथ अक्टूबर से फोर्टींथ अक्टूबर, ठीक है। और टेंथ वालों के लिए डेट है फोर्टीन अक्टूबर से फिफ्टींथ अक्टूबर, यानी कि दो ही दो ही दिन का फर्क मिल रहा है आपको। अब लास्ट जो स्टेप आता है वो आता है कॉपी रीइवैल्यूएशन, यानी कि Rechecking. ऑनलाइन ही आपको अप्लाई करना है। और पर क्वेश्चन, मान लीजिए आपने अपना आंसर शीट अब आपने मंगवा लिया, ठीक है, पहले आपने वेरिफिकेशन, अब यहां पे मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है, आप जंप नहीं कर सकते। आप ये नहीं कह सकते कि मैं अपना आंसर शीट का कॉपी पहले मैं फॉर्म भर दूंगा और वो मेरा आ जाए। आपको जो स्टूडेंट्स, ध्यान से सुनिएगा, जो स्टूडेंट वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स के लिए जाएंगे सिर्फ वही स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं आंसर शीट का कॉपी, फोटोकॉपी लेने के लिए। मतलब आपको वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स के लिए अप्लाई करना ही पड़ेगा, उसके बाद में आप सेकंड स्टेप में आप जाओगे आंसर शीट का फोटोकॉपी लेने के लिए, और थर्ड स्टेप में आप जा सकते हो एट द एंड, सबसे आखिर में कॉपी रीवैल्यूएशन यानी कि Rechecking के लिए। और इसमें आपको डेट दिया जा रहा है, अप्लाई करना है आपको क्लास ट्वेल्थ वालों का है अठारह उन्नीस तारीख को, दो दिन के अंदर में, और टेंथ वालों को उन्नीस और बीस तारीख के अंदर में, बीस अक्टूबर, ठीक है। पर क्वेश्चन आपको लगेगा सौ रुपया। मतलब मान लीजिए आपने आंसर शीट मंगवा लिया, Copy Rechecking समझ जाओ आप, आपने आंसर शीट मंगवा लिया, अब आंसर शीट देखने के बाद में आप देख रहे हो यार ये क्वेश्चन नंबर छह में है ना, मुझे टीचर ने दो नंबर दिया, आराम से मुझे पांच नंबर मिल सकता था, तीन नंबर कम दिया है, तो आप उस क्वेश्चन को चैलेंज करोगे, और चैलेंज करने को ही कहते हैं Copy Rechecking. तो चैलेंज जब करोगे तो पर क्वेश्चन, अगर आप दो क्वेश्चन के लिए चैलेंज कर रहे हो तो दो सौ रुपया, पांच क्वेश्चन को चैलेंज कर रहे हो तो पांच सौ रुपया, इस तरह से, ठीक है। अब यहां पे एक खास बात जो सीबीएसई के सर्कुलर में साफ साफ लिखा हुआ है कि अगर एक भी नंबर घटता है तो वही आपका मेन मार्कशीट हो जाएगा। ये Copy Rechecking में भी लफड़ा ये है, ठीक है। लेकिन अगर इंक्रीज होता है तो ऑब्वियस सी बात है वो आपको मिल जाएगा और आपको नया मार्कशीट आपको मिलेगा, नया घटेगा मार्क्स तो भी, बढ़ेगा मार्क्स तो भी आपको नया मार्कशीट इशू होगा सब कुछ होने के बाद में, ठीक है। तो I hope कि ये पूरा प्रोसेस आपको समझ में आ गया होगा। अगर नहीं आया है तो Copy Rechecking का लेकर के मैं एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा, आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। And yes, think about this thing कि आप Copy Rechecking के लिए जाना चाहते हो या नहीं जाना चाहते हो, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is all from my side. जय हिंद, जय भारत।